हालो गुड इवनिंग वोप्स आप सभी लोग अच्छे से होंगे जब दो सफ्ता से जादा हो गया तो मुझे लगा आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ मिलना चाहिए बनाना चाहिए वीडियो जैसे कि आप लोगों को कुछ और लेर्निंग कंटिन्यू रहें कुछ ज्यादा कुछ सीख पाएं तो इन सभी में पहले चुरूबात कर लेते हैं बाजार के बारे में मार्केट क्या आपको बताने के कोसिस कर रहा है किस प्रकार से इसमें आप ट्रेड करेंगे और साथी साथ आज विजी तरीके से हैंडिल कर पाएंगे किस प्रकार से कम रिस्क में वह बहतर काम कर पाएंगे इस बाजार उसकी विचाचा करें तो चलिए आप लोगों को टाइम को ब्रवात नहीं करते हुए नहीं करते हुए मैं फटापर टॉपिक पर आता हूं और ले चलता हूं आपक कि टाटलिंग के स्क्रीन लख पर ठीक है यहाँ पर आपको स्क्रीन दिख रहा है हमारा ठीक है अब जो हमने लगाई निफ्टी को है ठीक है अगर मार्केट डाउन होगी निफ्टी तो उसके साथ साथ और भी इंडिक्स हैं जो उसको फॉलो करने का प्रियास करेगा चार्ट भी अक्सर यूज़ करता हूं तो आप इसको इसको को सिखाया है पढ़ाया है बहुत बार बताई है कि किस प्रकार से हम लोग निफ्टी का यूज़ करते हैं ठीक है अब आप यहां पर देख पहले हम बैंड को लेगे ठीक है ना बुलिंजर बैंड को जब लेते ह हैं तो बैंड आपको क्या बता रहा है जो भी बैंड को देखे हैं या जानते हैं उनको इस सारी चीज़े पता होगी अभी कि क्या करने का प्रयास कर जैसे देखेंगे कि बैंड हमारी पतली हो गई है यह टाइंग फ्रेम है कहां 17941 17094 वन और नीचे के तरफ 17345 तो एडिया में बैंड लॉक हो गया है तो बैंड लॉक हो गया तो इसका मिनिंग क्या है मिनिंग यह है कि अब इस एरिया से इस एरिया तक एक रेंज मार्केट ने बना लिया है और बाजार इस एरिया में जब तक ट्रेड करेगी ए प्रीमिंब गएर जाता रहेगा लेकिन अब यहां से मार्केट को मुव्मेंट करने के लिए बैंड को ब्लास्ट होना प्लास्ट में इधर या इतर यह जब तक ब्लास्ट नहीं होगा एक कहना मुश्किल है कि कि साइड में ब्लास्ट होगा बहुत से पहले कहने देजिए कि किस साइड में फिर हम बताएंगे अच्छा इस साइड में तो मैं भी चलूँगा बार-बार आप लोगो मैं कहता हूं तो मार्केट को फॉलू किजिए अपने जो गट्स फिलिंग और उसको साइड कर देजिए बाजार कहेगा कि मुझे इधर जाना है ठीक मैं इधर जाओंगा यह दियान रखीगा तो ऐसी मार्केट डे ट्रेडिंग में खास करके काफी ट्रैप करने का प्रयास करेगी डे ट्र देगा लेगा तो चलेगा तो यहां पर बजारवनी रेजिस्टेंस है तो जब तक अब इसके उपर क्लोज नहीं करेगी आप बाय का कोई ट्रेड नहीं लेंगे इस एरिया के उपर क्लोज कर जाती है तो सौट की सारी पोजिशन आप एक बार केंसिल कर देना है ध्यान यह काफी अच्छा सपोर्ट का भी काम करेगा और साथे साथ बैंड भी हमारा यहां पर सपोर्ट बन जाता है तो कोई भी आप इसको यहां से एकवार एकजिट करने का परियास कीजिएगा तो यह आप ज़रूर धियान रखिए कि इसमें अभी ज्यादा कुछ नहीं है देखेंगे शॉक्त भी वह स्थिती हैं यहां पए वीकली टाइम टाइम फिर्म की जो चाठ है आप पर स्ट तायम एसा हुआ है कि वीकली टाइम प्रेम की क्लोजिंग इसकी लाइफ टायम है क्लोजिंग बेसिस यहां पर देखेंगे कि यह जो क्लोज किया था कितना पर मतलब इसके हाई को यह ब्रेक कर दिया है मतलब निफ्टी से ज्यादा बुलिस बैंक निफ्टी वाले होंगे उनको 15 तक 120 तक यह पहुंच चुका होगा वह दुखी होंगे और पुछ रहे होंगे सार वाट टूडू यहाने वाला होगा तो मैं अपडेट कर दोंगा उसको ज ज्यादा और निफ्टी अभी उद्णा नहीं है तो एक एक प्रयास करेगा एक रेंज बांड करने का तो जब तक ब्लास्ट नहीं कर जाए निफ्टी भरोसा नहीं करना लेकिन एग्रेसिफ सॉट्सेल भी नहीं करने तो यह आप दो चीजों को ध्यान रखना है कि को जब तक आगे नहीं तोड़ती है तब तक हमारा जो वीव होगा हमारा जो ट्रेडिंग पैटरन होगा वो मार्केट के कोडिंग होगा क्लियर है उसके साथी थोड़ा सा यहां पे और चीज आपको देखना है लगा देता है नपोटेश वार्राली पर लगाता है तो ज्यादा कुछ नहीं होता है और प्रेक डाउट क्या करेंगा किस साइड में करेंगा ब्रेक आओट स्कस्सेस होने के संभावना कितनी है यह सारी चीज़़ तो इस तरह से है बट हम किलियर मान कर चलिए कि बस जो है अपने पास यही है जब तक डे टाइम फ्रेम पे ब्लास्ट नहीं करेगा तब तक ना हम ओफर बुलिस होंगे ना हम इभर बेरिस होंगे इपतला हो गया है इसका मतलब कि आने वाले वक्त में एक बहुत बारा मुमेंटम पूरी चल रहा है तो हम इधर की सोचेंगे इधर की नहीं सोचेंगे जब इधर आएगा तो देखेंगे तो यह होगे आपका मुटमटी भी वह गया आप इसके अधार के स्टॉक की बीटेडिंग कर सकते हैं देख सकते हैं बट याद रखिए एरिया को मार्क कर लिजिए लिए इ कि जितने भी आप्शन के ट्रेडर हैं खासकर कि पोजिशनल ट्रेडर हैं कि इंडिक्स में स्टॉक में उनके साथ दुबिधा क्या होती है जो बायर होते हैं आप सेलिंग भी कर सकते हैं इसके मैं बायर के संदर में बताता हूं कि काफी बड़ी है लोग कैपिटल की है और संखर सीव कि उन्हीं दुख होता है को जो बाइंग करते हैं प्रीमियम गल जाता है और मारे जाते हैं उनको पता ही नहीं चलता में क्या करो इधर से लूट उधर जाता हूं तो क्या हमें कैसे करनी चाहिए उसका तरीका क्या है कि आप प्राइज के उस पैटर्न को तो किजिए और टूहंडेट डियमे को फॉलो किजिए अगर प्राइज अपने टूहंडेट डियमे के ऊपर है तो आप बाइंग करके चलेंगे नीचे है तो सेल करके चलेंगे किस परकार से वहां पे हम लोग जैसे सिंपल मुविंग एवरिद लगा लीजिए और डे डियमे के ऊपर आ जाए कभी भी तो आप वहां बाइंग की पोजिशन बनाएंगे और एसे प्रिविएस लो जो भी जैसे इसके ऊपर आपने प्रिविएस लो यह रूल करता है स्विंग ट्रेडिंग के लोग बहुत बड़ा पैसा इसमें बनाते हैं और बड़वरे स्मार के लिए हम इसे करते हैं अब कभी भी इंटरी बनाते हैं इस एरिया में इसके आसपास बनाएंगे इसे प्रिविएस लो और इसको आप राइड करते हैं तो आप कहीं पे भी जैसे इसके ऊपर आ गया और आकर स्टेन होने लगा करते हैं आपको क्या करना है कि आवरली टाइम फ्रेम के पास कहीं भी पॉजिशन बनानी है जैसे पंद्रह जार सोला जार चब रहा है तो वन थाउजन पॉइंट ऊपर कम से कम आपको कोशिस करनी है निफ्टी में और बैंक निफ्टी में फिप्टिन हंडेड पॉइंड कि कोई भी कॉल ऑप्शन को आप बाइंग करेंगे फुर्स आइड में पोजिट हो गए याद रखिएगा कि कॉल ऑप्शन को बाइंग करेंगे और जो बाइंग करेंग उसको मांगो कि यह 16,000 आप 17,000 की कॉल को बाइंग करते हो नेक्स्ट मंत की एक्सपारी से मंत की जब आप करोगे तो आपको पैसा बहुत हीं बड़ा बनाएगा बहुत हीं बिगर बनेगा तो यहां पे यहां कहीं भी आपने किया उसको करना काफी इजी होता है तो जो भी बायर हो नेक्स्ट मंथ की प्लान बनाकर आप ट्रेड जब करेंगे तो आपको पैसा काफी बराब दूसरी चेल कि अगर आपकी ट्रेन मिस हो गए तो सर अगर मैं छूट गया तो आप तो बंद चाट के यहां बता के भग जाओगे म यह बता देता हूं आप चिंता मत करो तो अगर ट्रेन मिस हो गई है बेट तब तक नहीं लेंगे जब तक ट्रेन दुबारा इसके पास नहीं आती है इसके आफ पास जरूरी नहीं कि टेच कर जाए अब यह आप यह आप बाइंग कर लो थाजन पॉइंट उपद की बाइं कर लिए उससे पांसों पॉइंट एक हजार कि शेल कर दें आपको कहीं न कहीं यह आपको रिटर दे देगा दुखी नहीं कर रहे है इसल काफी छोटा होता है ना अगर इसके नीचे सस्टेन कर जात कि तो इस तरीके पर अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो तो आपको काफी अच्छा पैसा बनेगा आपको दुख कम होगा आपको परिशानी कम होगी आपको प्रीमियम का लॉस काफी कम होगा और हैपी भी रहोगे आप लोग तो ट्राइ किजिए ज़रा इसको कि क्या ठीक है पहुत सिंपल है और इसके बेस्के अगर निफ्टी में बन जाती है तो आप स्टॉप भी ले सकते हो इस वी आए ऐसी सी बैंक एक्सिस बैंक सब कोई में भी आप ऑप्शन की इसी प्रकार की कर लीजिएगा उसमें जरूरी नहीं कि वाला बने अगर निफ्टी में लोग सेमी होता है एक्टी परसेंट यह आप लोगों को पतावना चाहिए तो इस प्रकार से बनाने का प्रयास की जिसी मुझे लगता है लिक्कत नहीं आएगी जैसा कि आपके निफ्टी क्या संदर्मों देखें कहां पर 34,300 उपर जाती है वहां 35 लगाती है तो सब्सक्राइब मैं बता देता है है थोड़ा साथ बड़ा साथ इसल होगा बट्वतलब क्या गलती माल लेना ना जोटा गलती है य जब नवाएगा उस बनाते हैं कि यह पन्दरसर पॉइंटब कितना होता है तो इस तरह से आप करेंगे आपको पैसा बनेगा उससे हजार पॉइंट दूर की आप सौट कर दो बैंक निफ्टी में निफ्टी में आप जाएगा और आप लाइफ वहां से बेटर हो जाएगी और जो लोग घर में आप है जो कम पैसे जिनके पास है जो महिलाएं हैं जिनको लगता है कि हमने इस मार्केट में ट्रेडिंग करनी चाहिए वह भी इसको आजमा सकते हैं उनको भी इसमें तकलीफ नहीं हो बट आप जो कुछ हल्कूद करते हो कि मेरा वह कर लो कर लो इंडिया ने चाइना बेस्क्रेवर कर दिया इंडिया कर दिया उक्रेन कर दिने उनके लिए नहीं हो इनके blood viens प्राइज को फॉलो किजीए 200 उपर मेरा उतके लिए 13 इसके ओपर हम कॉल में ट्रेड के नीचे हम पुट में ट्रेड में लेकिन जब भी लेंगे के स्टेशन के पास लेंगे अगर ट्रेंज मिस हो गई है तो कोई टेंसा नहीं है वेट करेंगे कि इसके पास आप तब लेंगे अगर यह सारी चीज़ें आप करते हो आपको कोई दिक्कत अब इसको छोड के बाखिस्ता फोलो करोगे मुझे पता है कोशिस किजिए और सीखने का प्रयास कि और मैं जो भी बता रहा हूं इसको लाई मार्केट में दो तीन महीने चार महीने छे महीने ट्राइब कीजिए अगर काम करें तो अभी जाकर पैसा लगाना है नहीं तो बोलना है सम वोम आया है और निकल देना है क्योंकि मैं जो बता रहा हूं और जो आप इसको करने जाओगे सिच्वेशन डिफरेंट होगी वहां पर आपका इमोशन आएगा और इमोशन आपको प्रभावित कर देगा ट्रेड को और आपको अगर सार आपने क्या बता दिए तो कामी नहीं करता है तो इस चीज को समझ करें और आगे बढ़िए मिलते हैं आपको फिर जल्दी है कुछ नए नौलेज के साथ तब तक आप प्रियास करते रही है जीतेंगे या सीखेंगे एक नरेकने दो दौरना सीख जाएंगे ना रहनेवाद आप सबको और सेवा समाप करते हैं यहीं पर मार्केट को याद र देगा बाकी पैटर्न अभी काम नहीं करेंगी बाकी पैटर्न आपको ट्रैप कर लें ठीक है जैने बाद आप सबको और को पुरी सर्विस दे पाऊंगा और हर चीज अपडेट भी कर पाऊंगा टेलेग्राम बगएर पर पुली अपडेट रहोंगा चलिए मिलते हैं धन् हैपी वीकेंड आप सभी का दिन सुखुए